नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का आज के इस वीडियो लेक्चर में। प्यारे साथियों, आज का हमारा टॉपिक रहेगा सौरमंडल। सौरमंडल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को हम लोग आज डिस्कस करेंगे और इसी टॉपिक के साथ ग्रेड थर्ड के लिए साइंस में टॉपिक वाइज प्रश्नों की हमारी सीरीज संपन्न हो जाएगी। कंप्लीट जो आपके सिलेबस में टॉपिक दिए गए हैं सभी के एनसीईआरटी पर आधारित प्रश्न मैंने आपको करवाए हैं, ठीक है। तो डेफिनेटली ये जो सारे वीडियोस हैं आपको फ़ायदा देंगे। जिस भी बच्चे ने सारे वीडियो देखे निश्चित तौर पर उसको एग्जाम में बेनिफिट मिलेगा ही मिलेगा। चलिए बिना समय गवाए अब हम स्टार्ट कर लेते हैं अपने पहले प्रश्न से। देखिए बहुत आसान सा टॉपिक है, कोई बहुत कठिन प्रश्न इसमें नहीं बनेंगे। 35 प्रश्न मैंने लिए हैं, आसान प्रश्न, कोई कठिन प्रश्न नहीं है। कक्षा आठ की जो एनसीईआरटी की बुक है उसमें ये टॉपिक बहुत अच्छे से दिया गया है, वहीं से मैंने प्रश्न भी लिए हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सौर परिवार का सदस्य नहीं है? ये बुक का ही प्रश्न है। सौर परिवार, सौर परिवार में आता है सूर्य और उसके ग्रह। सूर्य और उसके ग्रह आते हैं तो तारामंडल इसमें नहीं आता, इसलिए तारामंडल ही इसका आंसर हो जाएगा। बाकी क्षुद्र ग्रह जो कि मंगल और बृहस्पति के कक्षाओं के बीच में पाए जाते हैं, उपग्रह तो होते ही, जैसे पृथ्वी का उपग्रह चंद्रमा है, धूमकेतु वगैरह, ये भी सूर्य के ही चक्कर लगाते हैं, धूमकेतु वगैरह, तो ये भी क्या सौर परिवार का ही सदस्य हैं, लेकिन तारामंडल जो सौर परिवार के सदस्य नहीं है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सूर्य का ग्रह नहीं है? सूर्य के देखिए, सूर्य का ग्रह कौन नहीं है ये पूछा है। सीरियस, बुध, शनि और पृथ्वी। अगर हम सूर्य के ग्रहों की बात करें तो सूर्य के सबसे पास ग्रह होता है बुध ग्रह, ठीक है। बुध के बाद में कौन सा ग्रह आता है साथियों? शुक्र ग्रह आता है। शुक्र के बाद में कौन आता है? पृथ्वी आती है। पृथ्वी के बाद में कौन है साथियों? पृथ्वी के बाद में मंगल ग्रह, ठीक है, मंगल ग्रह। मंगल के बाद में बृहस्पति, बृहस्पति, ठीक है, और बृहस्पति के बाद में शनि, और शनि के बाद में अरुण, और उसके बाद में वरुण, अरुण और उसके बाद में वरुण। ये ग्रह हैं साथियों, है ना। ये सूर्य के क्या है ग्रह। कुल मिलाकर के सूर्य के आठ ग्रह हैं, ठीक है, और आठों का क्रम इसी प्रकार से है। सूर्य के नजदीक से लेके दूर का क्रम, सबसे नजदीक बुध, सबसे दूर वरुण ग्रह। तो यहाँ कौन सूर्य का ग्रह नहीं है? सीरियस। सीरियस क्या है? एक तारा है। सीरियस क्या है? एक तारा है साथियों, है ना। सूर्य भी एक तारा है, सीरियस भी एक तारा है। तो यहां आपका उत्तर होगा ऑप्शन एक, सीरियस। अगला प्रश्न है, बालचंद्र के लिए सही है। बालचंद्र के लिए सही है पूर्णिमा का अगला दिन, अमावस्या का अगला दिन, अमावस्या के पहले वाला दिन या पूर्णिमा के पहले वाला दिन। तो देखिए बालचंद्र के लिए, बालचंद्र क्या होता है? देखिए अमावस्या के दिन सूर्य जो आपका चंद्रमा हो बिल्कुल एक प्रकार से छिप जाता है, ठीक है, अमावस्या के दिन। उसके बाद में क्या होता है, अमावस्या के जस्ट अगले दिन थोड़ा सा चंद्रमा दिखाई देता है तो वो बाल चंद्र कहलाता है, यानी कि शुक्ल पक्ष की प्रथमा, शुक्ल पक्ष की प्रथमा को ही बालचंद्र एक प्रकार से हम कहते हैं। तो अमावस्या का अगला दिन यही आपका आंसर रहेगा, अमावस्या का अगला दिन, ठीक है। कुछ लोग पूर्णिमा का पहला दिन या अगला दिन, सॉरी पूर्णिमा का अगला दिन कर देते हैं, तो वो गलत है, ये होगा आपका अमावस्या का अगला दिन, ठीक है साथियों। चलिए, चंद्र कलाओं पर आधारित त्योहारों के लिए सही युग्म नहीं है। दिवाली अमावस्या को आती है, बिल्कुल ठीक। गुरु नानक जयंती पूर्णिमा को, यह भी सही है। महाशिवरात्रि शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी और ईद उल फितर बालचंद्र के दर्शन के अगले दिन। तो देखिए यहाँ आपका आंसर बनेगा महाशिवरात्रि शुक्ल पक्ष, शुक्ल पक्ष में नहीं आती है, कृष्ण पक्ष, ठीक है, कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी यानी तेरस, जिसको हम सामान्य भाषा में बोलते हैं तेरस, कृष्ण पक्ष की तेरस को आता है या त्रयोदशी को आता है महाशिवरात्रि, ठीक है, और ईद उल फितर बालचंद्र के दर्शन के अगले दिन। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, यही आपका ऑप्शन तीन सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, चंद्रमा के संबंध में सही है, यहां वायुमंडल नहीं है। दो, पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह है। तीन, चंद्रमा पर सबसे पहले कदम रखने वाले व्यक्ति नील आर्मस्ट्रॉन्ग हैं। और चार, उपरोक्त सभी। तो प्यारे साथियों कौन सा सही होगा, चंद्रमा के संबंध में सही है ये पूछा है, यहां वायुमंडल नहीं है, सही बात है। पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह यह भी सही है। चंद्रमा पर सबसे पहले कदम रखने वाले व्यक्ति का नाम नील आर्मस्ट्रॉन्ग है, यह भी ठीक है। तो सारे ठीक है, इसलिए उपरोक्त सभी यहाँ सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सूर्य के बाद पृथ्वी के निकटतम तारा, सूर्य, सूर्य के एक तारा है, है ना, और सूर्य के बाद में पृथ्वी के सबसे पास में कौन सा तारा है? प्रोक्सिमा सेंटोरी, सीरियस, ध्रुव तारा, इनमें से कोई नहीं। प्रोक्सिमा सेंटोरी इसका सही उत्तर साथियों रहेगा, ठीक है। हमें सूर्य पूर्व से उदय तथा पश्चिम में अस्त होता क्यों दिखाई देता है? एक, पृथ्वी की परिक्रमण गति के कारण, दो, पृथ्वी की घूर्णन गति के कारण, तीन, उपरोक्त दोनों, या चार, इनमें से कोई नहीं। देखिए सूर्य जो है वो पूर्व से पश्चिम की ओर, पूर्व में उदय और पश्चिम में अस्त होता क्यों दिखाई देता? वो होता है पृथ्वी की घूर्णन गति के कारण। और पृथ्वी की घूर्णन गति होती है कहां से कहां? पश्चिम से, पश्चिम से पूर्व की ओर, पश्चिम से पूर्व की ओर, ये पृथ्वी की घूर्णन गति होती है। और इसी की वजह से हमें सूर्य पूर्व में उदय और पश्चिम में अस्त होता दिखाई देता है, ठीक है। तो यही आपका आंसर भी साथियों हो जाएगा, घूर्णन, पृथ्वी की घूर्णन गति के कारण ऐसा होता है, ठीक है।
हाँ जी। अंग्रेजी अक्षर डब्ल्यू तथा एम की आकृति बनाने वाला तारामंडल है। Great Bear, Orion, Ursa Major, Cassiopeia. देखिए इसका उत्तर होगा, देखिए ग्रेट बियर और अरसा मेजर ये तो सप्तऋषि मंडल को ही बोलते हैं, सप्तऋषि, सप्तऋषि तारामंडल, सप्तऋषि तारामंडल जो कि उत्तरी ध्रुव में दिखाई देता है, दक्षिण ध्रुव में दिखाई नहीं देता है। उसी प्रकार से ध्रुव तारा जो उत्तर पृथ्वी के लंबवत अक्ष के बिल्कुल ठीक ऊपर होता है, है ना, पृथ्वी की जो घूर्णन अक्ष होती है उसके ठीक ऊपर जो स्थित होता है ध्रुव तारा, वह भी केवल उत्तर ध्रुव, उत्तरी ध्रुव में दिखाई देता है, बाकी दक्षिण ध्रुव में दिखाई नहीं देता है। उसी प्रकार सप्तऋषि भी एक प्रकार से अपने ध्रुव तारा तारे का ही चक्कर लगाता है, ऐसा प्रतीत होता है हमें, है ना। तो वो भी क्या है, उत्तरी ध्रुव में है। ग्रेट बियर जिसको हम बोलते हैं, अरसा मेजर भी बोलते हैं, है ना, या सप्तऋषि मंडल भी बोलते हैं, तो ये भी जो है वो उत्तरी ध्रुव में दिखाई देता, दक्षिण में नहीं दिखता। ओरियन जो तारामंडल है इसमें आठ चमकीले तारे होते हैं। कितने तारे होते हैं? आठ चमकीले तारे, ठीक है। और सप्तऋषि में सात होते हैं। केसियोपिया जो है, केसियोपिया का जो आकार है, केसियोपिया जो तारामंडल है इसका आकार अंग्रेजी अक्षर डब्ल्यू या एम, एम कैसा बिगड़ा हुआ रूप, एम का एकदम टेढ़ा मेढ़ा रूप होता है थोड़ा, एम का रूप भी बोल सकते हैं, अंग्रेजी अक्षर डब्ल्यू का रूप ये होता है केसियोपिया। तो इसका उत्तर भी जो है वो ऑप्शन नंबर चार ही रहेगा, ठीक है। अगला प्रश्न, निम्न में से सही है। ध्रुव तारा दक्षिण गोलार्ध में नहीं दिखाई देता, सप्तऋषि तारामंडल, दोनों मैंने आपको पहले ही बता दिए हैं, तो ऑप्शन नंबर चार दोनों ही सही हैं, दोनों ही दक्षिण ध्रुव में दिखाई नहीं देते हैं। निम्न में से धरातलीय ग्रह नहीं है, धरातलीय ग्रह नहीं है, बुध, मंगल, शुक्र और बृहस्पति। देखिए बृहस्पति जो धरातलीय ग्रह नहीं है, क्योंकि मैंने आपको बताया कि ग्रह कौन कौन से हैं अपने, बुध ग्रह है ना, बुध है, उसके बाद में कौन है, बुध के बाद में शुक्र है, शुक्र के बाद में कौन है, पृथ्वी है, और पृथ्वी के बाद में कौन है, मंगल, मंगल के बाद में आता है बृहस्पति, एक मिनट, बृहस्पति, ठीक है, इसके बाद में शनि, फिर अरुण और फिर लास्ट में आता है वरुण, ठीक है। ये ग्रह हैं हमारे आठ। अब इन आठ ग्रहों में ये वाले जो चार ग्रह हैं इनके ऊपर धरातल यानी सतह पाई जाती है, ठोस कठोर सतह होती है इसके ऊपर, इसलिए इन्हें, इन ग्रहों को हम धरातलीय ग्रह, है ना, इनको धरातलीय, धरातलीय ग्रह, ठीक है, या पार्थिव ग्रह भी कहते हैं। धरातलीय ग्रह है या पार्थिव ग्रह है या आंतरिक ग्रह, आंतरिक ग्रह कहते हैं, ठीक है। ये जो बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, ये धरातलीय नहीं, इनके ऊपर धरातल नहीं है, इसलिए इनको गैसीय ग्रह, गैसीय ग्रह भी कहा जाता है। गैसीय ग्रह के अलावा इन्हें, जैसे इनको तो आंतरिक ग्रह कहते हैं, ये वाले जो ग्रह हैं इनको बाह्य ग्रह, ये क्या है? बाह्य ग्रह, इनको बाह्य ग्रह भी कहते हैं लास्ट वाले चारों को, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण को, ठीक है। और मंगल और बृहस्पति के बीच में कौन से ग्रह पाए जाते हैं? क्षुद्र ग्रह, क्षुद्र, क्षुद्र ग्रह मंगल और बृहस्पति के बीच में पाए जाते हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? बृहस्पति ग्रह। ठीक है साथियों, आसान प्रश्न है। अगला प्रश्न देखते हैं। सूर्य का निकटतम ग्रह है, सूर्य के सबसे पास कौन सा ग्रह है? सबसे आसान प्रश्न बुध ग्रह है। फोबोस व डिमोस किस ग्रह के उपग्रह? बुध, शुक्र, बृहस्पति और मंगल। ठीक है, देखिए बुध और शुक्र के कोई भी उपग्रह नहीं है। बृहस्पति जो ग्रह है उसके उपग्रह हैं, लेकिन मंग फोबोस और डिमोस के लिए पूछा है तो ऑप्शन नंबर चार आपका उत्तर होगा। मंगल के ये उपग्रह हैं, बहुत बार पूछे जा चुके हैं। एक टाइटन, टाइटन उपग्रह जो है उसके बारे में पूछते हैं। बृहस्पति के बाद दूसरा सबसे बड़ा कौन सा ग्रह है? शनि ग्रह सबसे बड़ा है बृहस्पति के बाद में, है ना। इसके बाद में हम बात करें, निम्न में से सही नहीं है। शुक्र ग्रह को पृथ्वी की बहन भी कहते हैं, बिल्कुल सही है, क्योंकि इसका जो आकार है लगभग पृथ्वी के समान और पृथ्वी के सबसे पड़ोस में यही ग्रह सबसे पास में शुक्र ग्रह ही है। शुक्र ग्रह को भोर का तारा, सुबह का तारा और सांझ यानी सायकाल का तारा भी कहते हैं। शुक्र ग्रह पर वायुमंडल नहीं है, यहाँ सही नहीं है वो पूछा है, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, शुक्र ग्रह पर वायुमंडल नहीं है, जबकि वायुमंडल है साथियों शुक्र ग्रह पर, है ना। शुक्र ग्रह पर हमें H two S O four sulphuric acid के मोटे और सफेद और पीले बादल का इसका वायुमंडल बना हुआ है, इसलिए यहाँ आंसर आपका ऑप्शन नंबर तीन रहेगा, है ना। पृथ्वी की विपरीत दिशा में घूर्णन करने वाले ग्रह कौन से? पृथ्वी जो है वो पश्चिम से, अब पृथ्वी अपनी अक्ष पर पश्चिम से, पश्चिम से पूर्व, पश्चिम से पूर्व की ओर घूर्णन करती है, ठीक है। इसीलिए हमें सूर्य पूर्व में उदय और पश्चिम में अस्त होता दिखाई देता है, क्योंकि पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर घूर्णन करती है, जबकि ऐसे दो ग्रह हैं जो पृथ्वी के घूर्णन के विपरीत घूर्णन करते, बाकी सभी ग्रह जितने भी ग्रह हैं सब के सब क्या करते हैं, पश्चिम से पूर्व की ओर घूर्णन करते हैं। केवल दो ग्रहों को छोड़कर, वो दो ग्रह हैं, शुक्र ग्रह है और एक और आपका अरुण ग्रह है। वरुण नहीं होगा, अरुण ग्रह होगा, इसलिए ऑप्शन एक ही यहाँ सही उत्तर होगा, क्योंकि वरुण और बृहस्पति तो पश्चिम से पूर्व ही करते हैं, लेकिन शुक्र ग्रह है, शुक्र व अरुण, यहां से यह प्रश्न तो बहुत ही बार बनता है, बहुत बार, क्योंकि अलग है, विशेष है, है ना। और जो चीज विशेष होती है, सबके साथ जो चीज होती है वो प्रश्न नहीं बनता, जो विशेष है वहीं से प्रश्न बनता है। शुक्र व अरुण पूर्व से पश्चिम में घूर्णन करते हैं, ठीक है, पृथ्वी के विपरीत घूर्णन करते हैं। ऑप्शन हो जाएगा एक। क्षुद्र ग्रह कहां परिक्रमा करते हैं? मंगल और बृहस्पति के बीच में, बता दिया आपको। देखिए टाइम वेस्ट करने से कोई फायदा नहीं है, जल्दी जल्दी इसमें कोई समझाने वाली चीज है ही नहीं। निम्न में से सत्य कथन है, सूर्य की बाहरी परत को किरीट कहा जाता है। सूर्य जो होता है उसका जो बाहरी भाग है, ये तो अंदर वाला भाग हो गया है ना, ये तो अंदर वाला भाग हो गया, लेकिन ये जो बाहरी भाग है इसको क्या कहते हैं? किरीट, या फिर इसको कोरोना भी कहा जाता है। तो ये सही पॉइंट है। अगला है, वरुण ग्रह हरे रंग का प्रकाश का उत्सर्जन करता है, इसलिए इसे हरा ग्रह भी कहा जाता है। हरा ग्रह कौन सा है? वरुण ग्रह हरा ग्रह है, क्योंकि ये हरे प्रकाश का उत्सर्जन करता है। तो ऑप्शन दो भी ठीक है। शुक्र ग्रह सबसे गर्म ग्रह है, सबसे गर्म ग्रह इसलिए सबसे चमकीला ग्रह है, सबसे सबसे चमकीला, सबसे चमकीला ग्रह भी कौन सा है? शुक्र ग्रह है। तो सारे कथन ठीक है, इसलिए ऑप्शन नंबर चार आपका सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न देखते हैं, लाल ग्रह के नाम से जाना जाता है मंगल ग्रह, क्योंकि इसकी जो मिट्टी है उसमें, या फिर इसका जो धरातल है उसमें, इसकी जो सतह है उसमें लोहे की मात्रा काफी अधिक है, इसलिए लाल रंग है इसका। धूमकेतु किसकी परिक्रमा करते हैं? देखिए मंगल ग्रह जो वो रात के समय लाल दिखाई देता है। धूमकेतु किसकी परिक्रमा करते हैं? धूमकेतु जो वो साथियों सूर्य की परिक्रमा करते हैं। जैसे ग्रह सूर्य की परिक्रमा करते हैं उसी प्रकार से धूमकेतु भी जो है वो सूर्य की परिक्रमा करते हैं। और इनकी जो पूंछ होती है, भाई ये सूर्य हो गया और सूर्य के चारों तरफ, सूर्य के चारों तरफ उसके ग्रह हो गए, और इस इन्हीं ग्रहों के साथ एक होता है धूमकेतु। धूमकेतु भी जो है इस प्रकार से सूर्य की परिक्रमा करता है। और धूमकेतु की एक होती है पूंछ जो हमेशा सूर्य की विपरीत दिशा में होती है, सूर्य से दूर होती है, ठीक है, सूर्य से क्या होती है? दूर होती है इसकी पूंछ, तो सूर्य की विपरीत दिशा में होती है। ऑप्शन एक यहाँ सही होगा। धूमकेतु किसकी परिक्रमा करते हैं? सूर्य की।
असत्य कथन बताना है हमें अब। पहला है, क्षुद्र ग्रह व धूमकेतु के द्वारा पीछे छोड़े गए धूल के कण उल्का कहलाते हैं, है ना। और जो उल्काएं पृथ्वी पर गिर जाती हैं, जैसे ही देखिए उल्काएं क्या होती हैं, क्षुद्र ग्रह और धूमकेतु द्वारा पीछे छोड़े गए धूल के कण, ये जो बड़े बड़े कण होते हैं ये पृथ्वी के वायुमंडल में जब प्रवेश करते हैं तो जल उठते हैं, जिसको हम बोलते हैं कि टूटता हुआ तारा। एक्चुअल में धूम, जो धूमकेतु और क्षुद्र ग्रह की ये क्या है, धूल के कण हैं जिनको हम उल्का बोलते हैं। ये क्या है, उल्काएं होती हैं। और जब ये उल्काएं पृथ्वी पर गिर जाती हैं, क्योंकि पूर्ण रूप से अगर पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करने के बाद ये पूर्ण रूप से जलती नहीं है और सीधे धरातल पर मान लीजिए आके गिर जाती हैं, तो इनको बोलते हैं उल्का पिंड। ठीक है, काफी जगह गिरती है तो उल्काएं कहते हैं। ठीक है, हेली धूमकेतु, धूम एक हेली नामक धूमकेतु जो छिहत्तर वर्षों में दिखाई देता है, यह 1986 में लास्ट बार देखा गया था। तो अब देख लीजिए आप कब दिखेगा, 1986 में छह जोड़ा तो उन्नीस सौ बानवे, सत्तर जोड़ा दो हज़ार बासठ, दो हज़ार बासठ में आपको दिखेगा ये दोबारा से, दो हज़ार बासठ में इसे हम दोबारा से देख सकते हैं। ठीक है, और तीसरा है सेरेस सबसे पहले खोजा गया क्षुद्र ग्रह है। इसको सीरीज, सीरीज कई जगह सीरीज भी, नोट्स में मैंने इसको सीरीज लिखा रखा है क्योंकि इंग्लिश में होते हैं तो सीरीज भी बोल सकते हैं, इसको सेरेस भी बोल सकते हैं। तो ये सबसे पहले खोजा गया क्षुद्र ग्रह, ये भी सही है। तो इनमें से कोई नहीं, क्योंकि सारे कथन बिल्कुल ठीक हैं। अगला, सूर्य ग्रहण कब होता है? देखिए सूर्य अपनी जगह स्थिर होता है हमेशा, है ना। सूर्य, ये देखिए ये क्या है, सूर्य है, ये सूर्य है, सूर्य अपनी जगह क्या होता है, स्थिर होता है। ये इधर क्या है, पृथ्वी है, है ना। और पृथ्वी का खुद का एक क्या है, पृथ्वी का एक उपग्रह है चंद्रमा। ये जब चंद्रमा चक्कर काटता हुआ, है ना, मान लीजिए यहां आ गया बीच में, सूर्य और पृथ्वी के बीच में कौन आ गया, चंद्रमा। ये तो हो गया आपका सूर्य, है ना, ये सूर्य हो गया, ये आपकी हो जाएगी पृथ्वी, ये पृथ्वी और ये चंद्रमा। जब सूर्य और पृथ्वी के बीच में चंद्रमा आ जाता है, ठीक है, ये मून है, ठीक है, जब सूर्य और पृथ्वी के बीच में चंद्रमा आ जाता है तो चंद्रमा की जो चंद्रमा आ जाने के कारण, है ना, जस्ट सूर्य के आगे आ चुका चंद्रमा, इसलिए हमें दिखाई नहीं देता, नहीं देता चंद्रमा, और सूर्य का वो भाग भी नहीं दिखाई देता है जिसके सामने चंद्रमा आया है, ठीक है। इसीलिए हमें लगता है कि सूर्य ग्रहण हो रहा है, जबकि वो चंद्रमा उसके एक्चुअल में सामने आ गया सूर्य के, ठीक है। तो इसका आंसर बनेगा सूर्य और पृथ्वी के बीच में जब चंद्रमा आ जाता है, यानी सूर्य व चंद्रमा के मध्य पृथ्वी आ जाने पर नहीं होगा, चंद्रमा और पृथ्वी के मध्य सूर्य आ जाने पर यह भी नहीं होगा, सूर्य और पृथ्वी के मध्य चंद्रमा आ जाने पर ऑप्शन नंबर तीन होगा यहाँ पर। और सूर्य ग्रहण हमेशा कब होता है?
सूर्य ग्रहण सदैव अमावस्या अमावस्या को होता है, को को होता है, ठीक है। सूर्य ग्रहण सदैव अमावस्या को होता है, ठीक है। चंद्र ग्रहण घटित होता है अमावस्या को, पूर्णिमा को, उपरोक्त दोनों इनमें से कोई नहीं, तो पूर्णिमा को होता है चंद्र ग्रहण। चंद्र ग्रहण कब होता है? यह आपका हो गया सूर्य सन, ठीक है, यह आपका हो गया सूर्य, यह आपकी हो गई पृथ्वी यानी अर्थ, ठीक है, ये क्या हो गई आपकी पृथ्वी यानी कि अर्थ, और ये हो गया चंद्रमा, मून। अगर चंद्रमा और सूर्य के बीच में पृथ्वी आ गई, यानी कि चंद्रमा घूमता हुआ ऐसे आ गया इधर, यानी कि पृथ्वी जो है वो चंद्र, सूर्य और चंद्रमा के ठीक बीच में आ गई है, इस वजह से होता है कि जो पृथ्वी की छाया वो चंद्रमा पर पड़ती है, पृथ्वी की छाया पड़ती है चंद्रमा पर, जिसकी वजह से चंद्र ग्रहण होता है, ठीक है। और ये काम होता है पूर्णिमा के दिन। कब होता है? पूर्णिमा के दिन होता है साथियों। तो ऑप्शन नंबर आपका दो सही हो जाएगा। सूर्य ग्रहण होता है हमेशा अमावस्या के दिन। निम्न में से सही नहीं है। पृथ्वी के अपने अक्ष पर झुकाव के कारण ऋतु परिवर्तन होता है। दो, मंगलयान इसरो द्वारा 5 नवंबर 2013 को प्रक्षेपित किया गया, जो 24 सितंबर 2014 को मंगल की कक्षा में स्थापित हो गया। सही पॉइंट है। शनि ग्रह का घनत्व जल से कम होता है, इसीलिए एकमात्र ऐसा ग्रह जो जल के ऊपर तैर सकता है वो है शनि ग्रह है, है ना। तो ऑप्शन यहाँ सारे ठीक है, इसलिए ऑप्शन नंबर चार इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं, सारे सही है अपनी जगह। फिर सबसे कम सघन ग्रह, सबसे कम सघन ग्रह भी कौन सा है? शनि ग्रह सबसे कम सघन ग्रह है, ये पृथ्वी से भी कम सघन है। सबसे कम सघन ग्रह कौन सा है? शनि ग्रह। बहुत बार ये प्रश्न पूछा गया है, पृथ्वी से भी कम सघन ग्रह कौन सा है? शनि ग्रह है, है ना। पृथ्वी तो बहुत सघन है, पृथ्वी से कम सघन तो बृहस्पति, अरुण, वरुण ये सारे ही हैं, क्योंकि पृथ्वी एक धरातलीय ग्रह है तो बहुत सघन है वो, है ना, सघनता अधिक होगी, जबकि ये गैसीय ग्रह है। पृथ्वी तो ठोस है, ये गैसीय है सारे के सारे, और गैस का घनत्व तो ज्यादा होता है, पर इस सघनता उसकी जो वो एक प्रकार से जो गैसीय ग्रह उनकी जो गैसीय ग्रह होते हैं, जो गैस होती है उसकी सघनता बहुत कम होती है। क्यों? क्योंकि वो विरल माध्यम एक प्रकार से, है ना, क्योंकि गैस में कण दूर दूर होते हैं तो सघन तो होंगे ही नहीं, वो विरल होंगे। तो ऑप्शन दो सही है यहाँ पर। लेकिन सबसे ज्यादा सघन, है ना, सबसे कम सघन, सबसे कम सघन यानी कि सबसे ज्यादा गैसीय है वो शनि ग्रह है।
निम्न में से सही है, आर्यभट्ट भारत का प्रथम प्रथम कृत्रिम उपग्रह है। शनि ग्रह सबसे सुंदर ग्रह माना जाता है क्योंकि इसके तरह चारों ओर, है ना, इसके चारों ओर इस प्रकार की वलय जो वो पाई जाती हैं। इस ग्रह के चारों ओर वलय पाई जाती हैं, जैसे ये शनि ग्रह है और इस ग्रह के चारों ओर इस प्रकार से वलय पाई जाती हैं, है ना, वलय पाई जाती है इस ग्रह के चारों ओर। तो ये सबसे सुंदर ग्रह माना जाता है। चंद्रमा को जीवाश्म ग्रह भी कहते हैं, सारे ठीक है, ऑप्शन चार सही है। आठवीं क्लास के प्रश्न है, छब्बीस नंबर प्रश्न। शुक्र ग्रह का वायुमंडल घने सफेद और पीले बादलों का बना है, जो है सल्फ्यूरिक अम्ल, अभी बताया आपको H two S O four, ठीक। उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन होता है। उत्तरी गोलार्ध यहाँ यानी कि जहां हम रह रहे हैं वही है उत्तरी गोलार्ध। उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन पूछे तो 22 दिसंबर। 22 दिसंबर के जस्ट आगे से 23 दिसंबर से बड़े दिन शुरू हो जाते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, तभी तो जो सर्दियों की छुट्टियां होती हैं 25 दिसंबर से हमारे राजस्थान में, उसको हम क्या बोलते हैं, बड़े दिनों की छुट्टियां। बड़े दिनों की छुट्टियां उनको इसीलिए कहा जाता है क्योंकि 22 दिसंबर को सबसे छोटा दिन होता है, उसके जस्ट बाद से बड़े दिन आने स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है। तो 22 दिसंबर इसलिए जो है वो सबसे छोटा दिन है और 21 जून सबसे बड़ा दिन है, उत्तरी गोलार्ध का सबसे बड़ा दिन। अगर हम पूछ ले दक्षिणी गोलार्ध में, तो दक्षिणी गोलार्ध, यहाँ दक्षिणी गोलार्ध होता, दक्षिणी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन तो 21 जून होता, दक्षिणी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन तो 22 दिसंबर होता, ठीक है। यहां आपका उत्तर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर चार बन जाएगा, 22 दिसंबर। टाइटन किसका उपग्रह, मैंने बताया था आपको, फोबोस और डिमोस और टाइटन तीनों उपग्रह पूछे जाते हैं। फोबोस डिमोस मंगल के हैं, टाइटन आपका शनि का है। ऑप्शन नंबर तीन सही होगा, ठीक है। अगला प्रश्न, ग्रहों की गति के नियम किसने दिए? केपलर ने दिए थे, तीन नियम दिए थे, हमने फिजिक्स में बहुत अच्छे से इसको पढ़ लिया है। फिर है आकार के अनुसार सौरमंडल के ग्रहों का अवरोही क्रम, यानी सबसे पहले सबसे बड़ा, उसके बाद में उससे छोटा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, सबसे छोटा लास्ट में। तो सबसे बड़ा ग्रह कौन सा होता है? शनि, फिर सॉरी आपका बृहस्पति। सबसे बड़ा ग्रह होता है बृहस्पति, तो पहले नंबर पे बृहस्पति कहां पर है? सभी में बृहस्पति है। दूसरे नंबर पे होना चाहिए शनि, शनि कहाँ है? सब में है। तीसरे नंबर पर होना चाहिए अरुण ग्रह, तीसरे नंबर पे कौन होना चाहिए? अरुण ग्रह। अरुण ग्रह कहाँ है भाई? अरुण तीन ऑप्शन में, यानी ऑप्शन नंबर दो तो नहीं होगा। फिर अरुण के बाद में होना चाहिए वरुण। वरुण कहाँ कहाँ है देखो, हाँ जी, अरुण के बाद में वरुण, वरुण के बाद में होनी चाहिए पृथ्वी।
ठीक है, वरुण के बाद में पृथ्वी, तो ये चौथा ऑप्शन भी नहीं होगा। पृथ्वी के बाद में होना चाहिए शुक्र, ठीक है, शुक्र है, फिर मंगल और सबसे छोटा होना चाहिए बुध, तो ऑप्शन नंबर एक ही इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। यही क्रम है, सबसे बड़े ग्रह से सबसे छोटे ग्रह की तरफ जब हम चलते हैं तो यही हमारा क्रम रहेगा। ठीक है, सबसे पहले बृहस्पति, फिर शनि, फिर अरुण, फिर वरुण, फिर पृथ्वी, फिर शुक्र, फिर मंगल और सबसे छोटा बुध ग्रह। ठीक है साथियों, सूर्य के चारों ओर चक्कर लगा लगाते ग्रह का वेग नियत रहता है। अधिकतम होता है जब सूर्य के समीप होता है, अधिकतम होता है जब सूर्य से दूर होता है, कुछ नहीं कहा जा सकता। देखिए, सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते ग्रह के वेग की अगर बात की जाए तो जितना सूर्य के पास होगा उतना ही वेग क्या होता जाएगा, ज्यादा होता जाएगा, क्योंकि सूर्य का जो आकर्षण बल है, गुरुत्वाकर्षण बल है, वो ज्यादा लगेगा, उसको अपनी तरफ खींचेगा वो, जिस वजह से उसका वेग भी बढ़ जाता है। तो अधिकतम होता है जब, अधिकतम होता है जब सूर्य के समीप होता है। ठीक है, सूर्य के संगठन में सहायक गैसें, सूर्य कौन कौन सी गैसों से मिलकर बना है? ऑक्सीजन और carbon dioxide, helium oxygen, helium nitrogen, hydrogen और हीलियम। तो हाइड्रोजन और हीलियम, हाइड्रोजन और हीलियम नाभिकीय संलयन अभिक्रिया यहाँ चलती रहती है सूर्य में। ठीक है, तो हाइड्रोजन बम इसी सिद्धांत पे बनाया गया है, हाइड्रोजन और हीलियम इसमें पाई जाती हैं। दिन व रात होने का कारण है पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूर्णन, पृथ्वी के सापेक्ष सूर्य की गति, पृथ्वी के अक्ष का झुकाव, सूर्य के चारों ओर पृथ्वी का परिभ्रमण। तो पृथ्वी का अपने अक्ष पर झुकाव साढ़े तेईस डिग्री के कोण पर झुकाव होना, यही है दिन रात बनने का कारण, है ना। एक मिनट, पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूर्णन, माफी चाहूंगा, झुकाव नहीं घूर्णन, है ना। पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूर्णन और अक्ष झुका हुआ है साढ़े तेईस डिग्री पर, तो पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूर्णन इसका कारण है दिन रात बनने का। निम्नलिखित में से कौन से ग्रह के सर्वाधिक प्राकृतिक उपग्रह यानी कि चंद्रमा, उपग्रह अथवा चंद्र, उपग्रह को चंद्रमा भी बोल सकते हैं। बृहस्पति, मंगल, शनि, शुक्र, सभी लोग बृहस्पति लगाते हैं, लेकिन शनि इसका सही उत्तर होगा, क्योंकि शनि अभी हाल ही में इसके सबसे ज्यादा, इसके सबसे ज्यादा लगभग इक्यासी से भी, इक्यासी या इससे, इससे भी ज्यादा जो है इसके ज्ञात चंद्रमा हो चुके हैं, जबकि बृहस्पति के 67 ही दिए हुए हैं, 67, 68, है ना। आंकड़ा कभी नहीं पूछेगा आपके कितने उपग्रह इसके हैं, ऐसे नहीं पूछेगा क्योंकि वो फिक्स नहीं है, है ना। तो शनि इसका सही उत्तर साथियों रहेगा। सबसे ज्यादा अभी हो चुके हैं उपग्रह शनि ग्रह के। इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन द्वारा सन 2006 में दी गई एक नई परिभाषा के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह नहीं है? यूरेनस, नेपच्यून, जुपिटर या प्लूटो। प्लूटो यानी कि यम, और यही इसका उत्तर है। पहले सूर्य के नौ ग्रह हुआ करते थे, लेकिन 2006 में 2006 में प्लूटो को इस श्रेणी से, ग्रह की श्रेणी से हटा दिया और अब सिर्फ और सिर्फ आठ ग्रह जो है वो माने जाते हैं सूर्य के। तो प्यारे साथियों, इसी के साथ आपका जो साइंस के टॉपिक वाइज प्रश्नों का सिलसिला चला था हमारा, वो संपन्न होता है और बहुत अच्छे से सारा मैटर आपको मैंने करवा दिया है। पूरी एनसीईआरटी के प्रश्नों को मैंने आपका, आपको करवा दिया है, ठीक है। ये सीरीज़ निश्चित तौर पर आपको फ़ायदा देगी। इस चैनल से अगर आपको थोड़ा भी फ़ायदा हुआ है तो ज़रूर से ज़रूर वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और घंटी के निशान को भी दबा दीजिएगा ताकि आपको हमारे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। नेक्स्ट वीडियो में मैं कोशिश करूंगा गणित के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की। अब देखिए, इतना समय नहीं है कि हम एक एक टॉपिक को लेकर के गणित में चलें, क्योंकि मैटर तैयार करना फिर उसको पढ़ाना काफ़ी समय लगता है इस चीज़ में। तो मेरी कोशिश अभी ये रहेगी गणित में कि भाई जो प्रश्न आए हुए हैं, जो कर्मचारी चयन बोर्ड के द्वारा पूछे गए प्रश्न हैं, और उसमें भी जो प्रश्न कठिन प्रश्न हैं गणित में, उन प्रश्नों को मैं आपके सामने लेके आना चाहता हूँ और सरल तरीके से उन प्रश्नों को कैसे कर सकते हैं हम, ये मैं कोशिश करूँगा आपको बताने की। ठीक है, साथ ही यह भी बताने की कोशिश करेंगे कि भाई ये जो टाइप्स हैं ये इम्पोर्टेंट हैं आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, यही मदद आपके गणित में मैं कर सकता हूँ। और निश्चित तौर पर अगर आप उस तरीके से करोगे तो डेफिनेटली आपको फ़ायदा भी होगा। और दूसरी एक और चीज़ है कि अभी आपको पेपर प्रैक्टिस करने की, यानी कि प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है, पेपर देने की ज़रूरत नहीं है ज़्यादा, है ना। कंप्लीट टेस्ट दीजिए एक दो, आप कोई दिक्कत नहीं है, वीक में एक टेस्ट लगा सकते हो, लेकिन टॉपिक वाइज प्रश्न आप करने हैं। आपको कैसे करने हैं मैंने आपको बताया, रिवीजन 20 दिन वाला अपना चल रहा होगा, टॉपिक पढ़ा और लास्ट ईयर आए हुए प्रश्नों को किया, बस। उसके बाद में 10 दिन वाले रिवीजन में सिर्फ और सिर्फ आपको टॉपिक्स पढ़ने हैं, लास्ट ईयर क्वेश्चंस को नहीं करना है, ठीक है। कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ टॉपिक्स पढ़ने हैं, अपने नोट्स पढ़ने हैं और उसके बाद में एग्जाम देना, एग्जाम बहुत अच्छा जाएगा।
तो चलिए साथियों, वैसे प्री ग्रेड थर्ड की अपनी सीरीज़ चल रही है, जिसमें तीन प्री ग्रेड के एग्ज़ाम हो चुके हैं, चौथा एग्ज़ाम भी अपना अब जल्द होने वाला है। तो निश्चित तौर पर आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। इसके लिए लिंक हमारे एप्लीकेशन का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। आगे आने वाले बजट में और भी भर्तियाँ आएँगी और ऐसा भी मैंने सुना है कि एक बार रीट का एग्ज़ाम एक बार पुनः होगा। तो जो साथी अभी बीएड सेकेंड ईयर में हैं या जिन्होंने रीट का एग्ज़ाम अभी नहीं दिया है, अगर वो बच्चे चाहें, है ना, या फिर आपके भी वो साथी अगर कुछ ऐसे हैं तो आप भी उनको इस चैनल से जोड़ सकते हैं। ठीक है साथियों, चलिए मिलेंगे हम अगले वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।